आप सभी को Exam NaNo यूट्यूब चैनल में फिर से हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक जो नया न्यूज निकल कर के सामने आ रही है कि झारखंड के कैबिनेट के बैठक में एक बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया है रिगार्डिंग द झारखंड शिक्षक नियुक्ति को लेकर के। यानी झारखंड के जितने भी प्राइमरी स्कूल है, टोटल प्राइमरी स्कूल कितने हैं, 21,189 प्राइमरी स्कूल्स जो अभी रनिंग में है झारखंड के अंतर्गत, उसमें जो है अब एक अलग प्रकार के शिक्षकों की नियुक्ति किया जाएगा। तो इसके बारे में हम लोग कंप्लीट डिटेल्स बात करेंगे, तो ये किस टाइप के शिक्षक होंगे, कौन-कौन इसमें अप्लाई कर पाएंगे, कंप्लीट वीडियो में बात किया जाएगा। चैनल में अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत टाइम वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिलता है, तो बाकी अपडेट जो आपका टेलीग्राम के थ्रू आपको मिलते रहेगा। तो चलिए आज की सेशन की हम लोग शुरुआत करते हैं। हम लोग बात करेंगे आज का कैबिनेट पर टोटल 30 प्रस्ताव पर जो है सहमति दिया गया, उनमें से जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो ये है कि इक्कीस हजार एक सौ नवासी यानी कि 21,189 प्राइमरी स्कूल में जो है आपका घंटी आधारित, घंटी आधारित जो है आपका शिक्षकों की नियुक्ति होगी। किस कैटेगरी में? तो ये जो कैटेगरी है आपकी, ये कैटेगरी है जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा, यानी कि जो आपका रीजनल लैंग्वेज है और ट्राइबल लैंग्वेज है, इन पर जो है आपका शिक्षकों की नियुक्ति होगा। इससे पहले अभी तक आज तक जो है झारखंड में ऐसा कोई सिस्टम नहीं था कि जिस भी क्षेत्र का जो क्षेत्रीय भाषा है उस पर आपका नियुक्ति कराया जाएगा या जो ट्राइबल लैंग्वेज है उस पर आपका नियुक्ति होगा। ये पहली बार झारखंड के कैबिनेट में इसको लाया गया और इसका प्रस्ताव स्वीकृत हुआ। और ये एक बहुत ही गुड न्यूज है आप लोगों के लिए कि अब आपका ट्राइबल और रीजनल लैंग्वेज दोनों में शिक्षकों की नियुक्ति होगी। बट अभी का जो न्यूज है उसके अकॉर्डिंग अभी घंटे आधारित नियुक्ति किया जाएगा। और इसके लिए क्या क्या पहले जो, जो भी स्कूल होगा उसमें क्या होनी चाहिए कि कोई मिनिमम, मिनिमम 10 विद्यार्थी ऐसा होनी चाहिए जो उस क्षेत्रीय भाषा को पढ़ते होंगे या ट्राइबल लैंग्वेज को जानते होंगे, पढ़ते होंगे। यानी ट्राइबल लैंग्वेज को जानने और पढ़ने वाले कितने विद्यार्थी होने चाहिए, मिनिमम 10 विद्यार्थी होनी चाहिए, तो आपका एक शिक्षकों की नियुक्ति होगी उसमें। तो अब इसमें जितने भी भाषाएं होंगे, ट्राइबल लैंग्वेज में क्या क्या आता है, जैसे संथाली हो गया, खोरठा हो गया, संथाली हो गया आपका, जो उरांव लोगों के लैंग्वेज है, ये सारे जो ट्राइबल लैंग्वेज है और साथ ही साथ जो क्षेत्रीय भाषा है उसमें भी आपका नियुक्ति होगी। तो घंटे आधारित जो शिक्षकों की नियुक्ति होगी उसमें आपको कितना मिलेगा, अगर कोई आप अगर इसमें ज्वाइन करते हैं तो आपको जो आपका दो सौ रुपया प्रतिदिन पर क्लास दिया जाएगा। कितना? दो सौ रुपया प्रति घंटी, यानी कि अगर आप एक दिन में एक घंटे लेते हैं तो आपको टू हंड्रेड रुपीज़ दिया जाएगा। अगर आप मान लेते हैं एक दिन में टोटल तीन क्लास लेते हैं तो आपका जो उस दिन का टोटल सैलरी बनेगी पर डे के हिसाब से तो सिक्स हंड्रेड बनेगी। तो इस प्रकार से जो है अधिकतम आप तीन ही क्लास ले सकते हैं। कितना क्लास ले सकते हैं आप? तीन ही क्लास ले सकते हैं। ये किन लोगों के लिए है? जो लोग उस सब्जेक्ट में क्या होगा, प्रशिक्षित होगा, यानी ट्रेंड होगा, सीटेट वगैरह किए होंगे या JTET किए होंगे या बीएड या डीएलएड किए होंगे, तो उन लोगों के लिए। बट अगर आप अनट्रेंड है तो आपका जो घंटी होगा वो कितना होगा, एक सौ बीस रुपया होगा पर आवर। कितना होगा? एक सौ बीस रुपया पर आवर आपको मिलेगी और आप मैक्सिमम तीन क्लास ले सकते हैं, तो एक इस प्रकार से आपका हो जाएगा तीन सौ साठ रुपया आपको मिलेगी। तो ये थी आपका इसका न्यूज कि अधिकतम इसमें छः सौ रुपया तक आपका बनेगी।
और आपका मिनिमम दो सौ रुपये आपका बनेगी, एक क्लास तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। और साथ ही साथ इसका जो गठन हो गया, इसका जो नियुक्ति किस प्रकार से होगा, तो इसका नियुक्ति के लिए आपका ब्लॉक स्तर पर, ब्लॉक लेवल पर और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर समिति का गठन होगा और उसी समिति के गठन और सर्वे के अकॉर्डिंग स्कूलों का चयन होगा और उसके बाद शिक्षकों की नियुक्ति होगी। आप जिस भाषा में भी शिक्षकों की नियुक्ति होगी उसमें हर कक्षा में उस भाषा का मिनिमम टेन विद्यार्थी होना अनिवार्य है और आपको टू हंड्रेड रुपीज़ पर डेज के हिसाब से मिलेगी और मैक्सिमम आप तीन क्लास ले सकती है, ले सकते हैं। तो ये तो एक नया अपडेट है, बट इसके साथ साथ झारखंड में लंबे समय से शिक्षकों की नियुक्ति नहीं हुई है और साथ ही साथ JTET भी नहीं हुआ है। तो इस साल JTET होने की प्रबल संभावना है और साथ ही साथ शिक्षक नियुक्ति की जो प्रक्रिया चल रही है छब्बीस हज़ार, उसका भी एग्जाम आपको बहुत ही जल्द देखने को मिल सकता है। तो अगर आप झारखंड के शिक्षक भर्ती का तैयारी कर रहे हैं तो आप चैनल के साथ जुड़ जाइए, आपको जो है टाइम टू टाइम आपको अपडेट दिया जाएगा इसके रिगार्डिंग। और बहुत सारे क्लासेस वगैरह भी हम चला रहे थे, बट बीच में हम क्लासेस वगैरह बंद कर दिए इसलिए क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं ले रहा था स्टूडेंट, क्योंकि एग्जाम का ऐसा पैटर्न है झारखंड का कि आपका देखेंगे कि पहले लग रहा था कि एग्जाम हो जाएगा मई महीना में, फिर डेट चेंज हुआ, फिर अब कब एग्जाम होगा इसका कोई गारंटी नहीं है। बट आपको तैयारी करते रहना और जैसा लग रहा है कि जून मई तक आपका एग्जाम हो जाएगा। चलिए फिर से हम लोग क्लासेस वगैरह स्टार्ट करेंगे, इसके लिए कोई टेंशन नहीं लेना है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। That's all for today. Thank you for attending the session.